तो हे गाइस वेलकम एक को न्यूव विडियो में तो आई आप सब बढ़ियाऊंगे और बढ़िया ही रहना तो आज हम बात करने वाले हैं 10th 12th वाले बच्चों के बारे में जो CTP कमपार्टमेंट एक्जाम दे रहे हैं क्या उनकी प्रैक्टिकल होगी किन बच्चों की प्रैक्टिकल होगी और कहां से पूछे जाएंगी क्योस्चन और कब आएगा 10th CTP कमपार्टमेंट वाले बच्चों का रजल्ट तो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं यदि आप चैनल पी नहीं है तो चैनल को सस्क्राइब कर ले और वीडियो को लाइक कर ले और टेलेगराम चैनल को जुरूर जोइन कर ले वहां मैं आपको इसे रिलेडिड भी जानकारी देता रहता हूँ तो चलिए बिना किसी देरी के हम वीडियो को करते हैं स्टार्ट तो गाई सबसे पहले बात करें कि किन बच्चों को practical देनी है तो जिन बच्चों का लिष्ट में नाम आया है उन बच्चों को practical देनी है मैंने कुछ दिन पहले वो लिष्ट भी डाली थी वीडियो में तो वहां से आप चेक कर सकते हैं या आप बोर्ड की साइट से अपना नाम चेक कर सकते है यदि आया है तो ठीक है तो अब बात करें कि क्या 10th वर 12th वाले बच्चों को practical फाइल बनानी है जी हाँ दोस्तों आपको practical फाइल बनानी है क्योंकि वहां से भी आपको नमबर मिलते है 20 नमबर तो गाइज अब बात करें कि कहां से पूछे जाएंगे क्योस्टन तो गाइज प्रैक्टिकल फाइल के अंदर से क्योस्टन पूछे जाते है तीन से चार तो आपके सही होते है तो आपको पूरे पूरे नमबर दे दिये जाते है यह नहीं होते तो कुछ नंबर काट ले जाते ठीक है तो guys अब बात करें कि result कब आने वाला है तो guys जिन बच्चों ने exam दे दिया तो उनका result जल्दी आने वाला अब की बारिकों की digital marketing होगी तो उसमें जल्दी चेक हो जाएंगे तो आपका result नौवमर के end में आने के chance है पूरे पूरे तो guys आज की वीडियो को हम करते ही पे end आई आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो लाइक जीरे subscribe कर दे मिलेंगे न्यू वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवार्थ